वेलकम बैक तो माई यूटूब चैनल बच्चो इंडिया एजूकेशन पाट साला में आप सभी का स्वागत है जैसा कि आप जानते हो इसके पहले मैंने इकाई एक सत्र एक दो तीन क्रम से मैंने समझाया हुआ है बच्चो आप मेरे पिछले वीडियो में जाकर के जरूर दे होगा ना आगे जो भी वीडियो आपके पास में आएंगे तो जो सब्सक्राइब कर लेगा उसके पास में सबसे पहले नोटिफिकेशन आ जाएगा तो बच्चो सब्सक्राइब जरूर करें भूले ना सब्सक्राइब करना ठीक है उसके बाद में आज हम जो इकाई लेगर प्रश्तुत हैं बीच किसे कहते हैं और बीच का हम चैन कैसे करें हैं खेती अपने को करना है तो हम बीच का सबसे अहम महतु मानते हैं तो बीच क्या होता है और बीच का चैन कैसे करें और बीच से हम पौध कैसे तयार करते हैं बच्चों ये सारी चीजों को आज हम विश्ता से समझेंगे ठीक है तो हम समझते हैं बीच क्या होता है बच्चो अधिकांस फसलों को उगाने के लिए हम क्या करते हैं बीजों का प्रयोग करते हैं बीज का प्रयोग करना लेंगिक प्रवरधन कह रहाता है बच्चो ठीक है जैसे कि अलेंगिक प्रवरधन के लिए हम किसी क सिसे किरी से आज हम बात करते हैं कि बीज बहुत सारी फसले होती है जो बीज के माध्यम से उगाई जाती है अधिकांस फसलों को उगाने के लिए बीज एक मोलभूत जरूरत है ना क्या है मोलभूत जरूरत है व्यापक अर्थ में यहां पहुदों का वह हिस्ता है जो प्रसारण या रोपन या पुनर जनन मतलब कि प्रसारण याने समझो एक एक पाँदा से दूसरा पहंदा बनाना या खेती करना प्रसलोंगा इस इसी को हम बोल सकते हैं प्रशारण या रोपन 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 किसी बोलिघ्वाद! समझतेहों क्या हो थी है है ना transplanting जब हम ठोड़े या किसी में पौध तयार करते है ना उसके बाद में जब पौध को इस्थांतरन करते हैं उसी को बोलते है Transplanting है ना उसी को बोलते है रोपन हिंदी में तो रोपन करने के लिए हमें सबसे एहम चीज जो लगती है वो लगती है बीज है ना बीज पुनर जनन के उदेश के लिए उपयोग किया जाता है है ना सबजियों के बीज महंगे होते हैं क्या होता है बच्चो जो सबजियों के बीज होते हैं बहुत महेंगे होते हैं देखा होगा अपने मार्केट जब जाते हो आप बीज की दुकान में जब खरीते होगे आप पेकेट में मिलते हैं बहुत महेंगे मिलते हैं सबजियों के बीच है और जो अनाजों की बीज होते हैं बच्चो थोड़े कम होते हैं महेंगे हैं यह क्या होगा लागत अधिक महंगी हो जाती है लागत है ना यह चीजे आगे हम देखते हैं स्वस्त और अच्छी गुडवत्ता वाले बीज एक स्वस्त फसल दे सकते हैं अच्छे बीज अगर आप लगाओगे खेती में अच्छे बीज का मतलब यह कि प्रमाडित होना चाहिए आप लेते हैं बीज तो क्या होगा कि प्रमाडित पीज आप उपयोग करें तो क्या होगा खेती में आपकी फसल अच्छी होगी है इसलिए बीज का चैन महकुण होता है केवल अच्छी गुडवत्ता वाले बीज जो रास्टी खाद निगम द्वरा निरधारित निरदेसो के अनुसार बोई जाते हैं एक वांशित फसल उपज दे सकते हैं बच्चो क्या होता है कि आप बीज निगम बीज निगम जो कंपनिया होती है गौर्मेंट कंपनिया हो सकती है प्राइवेट कंपनिया हो सकती है तो वो क्या होती है प्रमाडित बीज बनाती है तो उसी का सबस्क् Station to distance सबसे पहला Facebook भूंए बढ जो अ चार बागों में बीच को विभाजित किया गया है देख पारे हो आप चित्र के माध्यम से है न एक चीजों को थद्हान से समझोगे बच्चों कि ये बहुत ऐसी चीजे हैं ना बहुत इनपोर्टेंट और आएंपी चीजे हैं तो ये जरूर आ जाती है एक question जरूर यहां से बनता है जैसा कि जानते हो आप बीज किसे कहते हैं और बीच के मुखे चार भाग या भाग कितने होते हैं यह करके आपको एक क्वेश्चन पूछ सकता है तो आप यहां से जरूर क्वेश्चन को देख लेना अच्छे से पढ़ लेना बहुती सरज जी जाए आगे हम बढ़ते हैं बीच की गुडवत्ता यदि होगी तो उसके माप होना चाहिए कि उसमें क्या है पुराने जो अन्वानसीक रूप से जो जो बीच होना चाहिए वह सुद्ध बीच होना चाहिए यह चीजे उसकी रहना चाहिए और अन्वानसीक रूप से अच्छी बीच का पहुदा हो तो ही हम उसका उप्योग कर सकते हैं उसके बाद में बात कर लेते हैं जीवज़म में होना चाहिए उसकी वेलिडिटी अच्छी होना चाहिए जीवण छमता चाहिए उसके बाद में हम सेकंड चीज बारेंगे अधिक्तम नमी युक्त सामागरी अन्य बीजों के मिश्रण से मुक्त होना चाहिए कोई भी दूसरे बीज ना मिले ह यह जहा हूँ यह जीजों के आपको ध्यान देना बचो का है यह इसके बाद में बात करते हैं ताबूत इसके किसी भी हिस्से को किसी भी प्रकार की छती नहीं होना चाहिए यह चीज याद रपना है उसी को बोलतकते हैं कि गुडवत्ता पूर्ण बीच अच्छा गुडवत्ता बीच यह ऐसा बीच को आप खेतों में लगाओगे बच्चो तो सोभावी की बात यह है कि बहुत अच्छी आपके फसल हो जाएगी है अब आगे हम बात करते हैं बच्टो बीच उत्पादन करने वाली एजेंसियों क बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी एजेंसियां बीच का उत्पादन करती हैं आगे पड़ते हैं बीच उत्पादन प्रशिक्षित कर्मियों या विशेशक्यों की देखरेक में की जाने वाली फसलों की एक विशेश खेती है देश में बीजों के अधिकरत स्रोत है ना यहां पर बीच बनाती हैं पहले बात कर लेते हैं भारती क्रशी अनसंदान परिशद आईशियार बहुत ही प्रशिद यह अनसंदान है अपना भारती क्रशी अनसंदान परिशद है ना यह परिशद आईशियार जो होता है बच्चों बीज बनाता है फिर दूसरा है राज इस्टेट फॉर्म कॉर्पोरिशन ओप इंडिया क्रशी विज्ञान केंद्रे जो हर जीले में रहते हैं है ना गैर सरकारी संगठन याने की कुछ प्राइवेट संस्थाएं भी क्या करती हैं बीज बनाती हैं तो इतने प्रकार की बच्चो बीज एजेंसियां हैं आपको ऐस क्या होते हैं बड़ी संक्या में बीज कंपनियां बीज उत्पादन का बीज वेपार में लगी हुई है सबजी के बीज का रोपर समागरी के मामलों में भारत में नीजी छेतर प्रमुख उत्पादक है मतलब की बहुत सारी प्राइवेट कंपनियां क्या हो रहा है बच्च दो तरीकों का होता है टमाटर का हम यहां वरगी कर रहे हैं किस टाइप के टमाटर होते हैं एक तो बच्चो पहला टमाटर का भाग है निश्चित प्रकार निश्चित प्रकार ठीक है एक मिनट बच्चो पहला भाग देखते हैं बच्चो डिटर्मिनेट और दूसरा होता है यहां पे अंडिटर्मिनेट है यह पहला भाको संग जेंगे हम डिटर्मिनेट क्या होता है निश्चित प्रकार का कुछ टमाटर के पहुदों की ब्रद्धी फूल की कली में समाप्त हो जाती है इन्हें सेल्फ टॉपिंग या सेल्फ प्रूनिंग टाइप भी कहा जाता है य और जो हिलने डुलने वाली प्रजाति होती हैं यह वानासपति कली में समाप्थ हो जाते हैं और बेलों की तरह निरंतर विकास होता है बच्चो मैं आपको थोड़ा समझा दूँ यहां पे देखो के आप हम डेटर्मिनेट और अनडी्टर्मिनेट के בעres में समाजते हैं यह रख ऀसे कि यह पेढैंने टमाटर का टमाटर का पेढैसे रहता है दिख जाता है रहते हैं कि यह सिथा गहां s दिखा जाता तो इसने पोदा क्या होते है बच्चो सीन आओम तयाना इसे हैंना चाहल जाता है। कड़ा रहता है ये जुकता नहीं है ऐसे पहुदे को हम बोलेंगे determinate क्या बोलेंगे हम determinate निश्चित प्रकार का determinate तो ये क्या होता है कि साखा है इसकी मतलब तने क्या होते है बगल में होते हैं और साखा क्या होती ही इसकी मजबूत होती हैं और पहुदा क्रणी मजबूत बोल सकते हैं। और दूसरी बात करते हम हिंलने डुलने चीस्चित परकारें मतलब ऐक मतलब तो इसमें क्या होताा है बच्चो सभी के सुना। करते हैं तो फिर हम क्या करते हैं इसको कर देते हैं सहारा ले 21 कि चड़ जाता है और बड़ा हो जाता है तो इसमें deuterminator की कुछ किसमें यहां में कि आप देंव पर सकते वैशाली रुपाली रस्मी पूसार ली यह सब डिटर्मिनेट की है और अन डिटर्मिनेट की बच्चों यहाँ पर देख रहे होगे अरक रखचक, अरका मेगाली, अरका समराट, अरका सोरव, अरका सरधा बच्चों यह बहुती मतलब सरल वेराइटी हैं इससे भी कठीन है पर अरका सरल लिकी हुई है यह सब क्या है बच्चों तामाटर की वेराइटी है, और हाइबरीड वेराइटी की बात कहलेगे का identifying हाइबरीड मतलब की बहुत पास जल्दी से ग्रोथ हो जाती है, अच्छी ग्रोथ कोड़ी, बहुत अच्छा फाल आता है पूशा घ्टी अच च बहुती सारल चीज मैं बताया आपको टमाटर के बारे में बताया टमाटर की दो प्रकार की किसमें हाँ पे हमने पढ़े दो प्रकार पढ़े टमाटर की है ना दो तरीके हैं मतलब से टमाटर आता है एक तो हिलने डुलने वाला और एक सीदे रहने वाला ऐसे याद रखलो आप है ना उसके बाद में बात करते हैं बच्चो ह हमारी तुमाटर की दूसरी फशल है बैगन क्या है बैगन पैगन के चरह देखेंगे एंग प्रिंजल न को थोड़ा समझेंग बैगन को अग partisan क्यों साय विक प्लांट दूकर एयद रखना है बहुत इंपोर्टन इस दिश्यारी बात तक कुछ जिए जाएगी कि ऐसे भी question आ जाता है कि कि एगplant की bottle name बताए एक plant की kliamate बताई जलवायू बताई ऐसा पूछ लेता अधिक आथा नाARK प्रतल है किसे बेगनति व्यक्त को ैग के नाम एग plant के नाम से भी जाना जाता ए karty शर्मन को की तीन प्रकार से वर्गी करत किया है टमाटर को हमने दो प्रकार से करे थे ना इसको तीन प्रकार से वर्गी करत किया है एक तो भाया पहला गोल फल गोल होता है देख रहे हो आप यहाँ पे गोल फल यह देख पारे हो आप गोल फल है ना उसके बाद में बच्चो दूसरा है लंबा फल देख तो बच्चों यह तीन प्रकार से क्या है बेगन के भाग है पहला तो यह गोल फल असनी सियाद हो जाएगा गोल फल यह लंबा फल और यह छोटा फल यह तीन प्रकार के बेगन के यहाँ पर भाग है आप अच्छे से ध्यान से पढ़ोगे इसके बाद में मिर्च देखते हो और देखो ये लमबे फल की वीराइटी से यहां लिखी हुई है, ध्यान से आप पड़ सकते हो, पूसा hybrid Six, पूसा hybrids Nine, है norm ये पूरी क्या होई बच्चो गोल फल की विराइटी है, और लमबे फल की विराइटी यह नीचे लिखी हुई है, पूसा hybrid Five पूसा तो जरूर यात करने फिलेंगे, ठीक है, अब हम बढ़ते हैं, किसके बारे में, मिर्च के बारे में, मिर्च, लंबी और कड़वी तीखी प्रकार की मिर्च या तीखी मिर्च दिखाई गई, ये चितर के माद्ध हमसे आपको दिखाई गई है, तो उसकी किसम बता दे रहाँ कुन-कुन सी फिसम है, फूसा जॉला, पंत सिवन, पूसा सदा बहार, आंद्र जोती, भागलच्मी, यह सब क्या हैं बच्चो मिर्च की varieties है अब हम बात कर लेते हैं सिम्ला मिर्च की मिर्च की थी वो अब सिम्ला मिर्च की बात कर लेते हैं सिम्ला मिर्च क्या होता है बच्चो यह आकार में बड़ा होता है और थोड़ा तीखा नहीं होता है मतलब नहीच की मातरा में बोल सकते हैं हम तीखा नहीं होता ह इसकी हम सब्जी के रूप में प्रयोप करते हैं इस प्रकार की मिर्च का उप्योग सब्जी के रूप में हम क्या करते हैं प्रयोप करते हैं यहां सिम्ला मिर्च के नाम से प्रशीद है और फल अलग-अलग रंगों का भी होता है जैसे कि लाल रंग की भी सिम्ला मिर्च होती है लाल होती है पीली होती है हरी होती है किस शारी चीज लिख सकते हैं तो यह है सिम्ला मिर्ज्व अब पर बच्छो एक चीज तो आपको याद करना पड़े गा सीम्ला मिर्ज्व की वराइटी देखो केलिफॉर्णिया वंडर ऐलो वंड़्वन्डर और का मोहिनी अरका गौराव किंग ओफ नौर्थ है ये सिम्ला मर्च की क्या है विराइटी है आपको ध्यान से पढ़ना है बच्चो कोई भी चीज़े यहां पे बहुती सरल चीज़े है ना इसके बाद में हमारा सबजी कर राजा आ गया आलू आलू नहीं डाले तो सबजी कोई मत मध्यम आउधिस में पकने वाली किस्म देर से पकने वाली किस्म या प्रसंसक्रण के लिए उप्युक्त किस्म है तो आलू आलू आप जानते हो आलू की जो किस्म है ये सिग्र याने जल्दी पकने वाली बच्चो ये मुक्के किस्म है कुपरी असोका, कुपरी चंद्रमुकी, कुपरी सुरिया ये सब क्या है बच्चो आलू की किस्म है ना तो बेटा आपको क्या याद रखना है यदि जीज जगे में कुपरी आया सामन कुपरी आया तो समझंग लेना कि आप आलू की विरायाटी पढ़ रहे हो काई की विरायाटी पढ़ रहे हो आलू की विरायटी पढ़ रहे हो तौ हुए मध्यम्हुध्दी में पकने वाली अपन सीकर पकने वाली पड़ेते अभ पढ़ रहे हैं कुफरी कुफ़ी कुफरी कुफरी कुफुर कुफुरी आई रहा है तो आप रख रहा है कुफुरी बात्सा घुक पहार को फुरी जोहार को फुरी सतेलज ये सारी चीज़े अगर आया तो अपर है ना सम फफ्रेटी आप पढ़ रहे हो जिले अपकिस चोनल कुन और फिष व्रिसोना यह सब क्या है बच्चो प्रसंश करण्ड प्रसंट क recognize का मतलब यह होता है कि जब हम कच्छा माल किसी कंप्णी को देते हैं या किसी कउध्योक को देते हैं तो वह प्रसंश करण करके बेचता है उसी को हम जो प्रकीरिया चलती बना के बेचने की उसी को हम क्या बोलते हैं प्रशंस करन तो प्रशंस करन के लिए उप्युक्त किसम है यह ठीक है अब हम बात कर लेते हैं बच्चो इतनी सारी जो चीजे हमने पढ़े उनकी बीजदरों के बारे में बात कर लेते हैं अब हमने क्या क्या पढ़े याद करू पर टमाकर पढ़ेया पंने मिरिच पढ़ेया पंने मिर्च पढ़ी saç लगाते लिए जोब ऐक हिक टियर के लिए 400-500 ग्राम बीच दर लगती है ढेना और डेशारसोंप्लाम की तियार करोगे है और प्रोपा क्लांटिंग रोपाई कर लोगे पिर बेगन की दोखोंगे 400-500 मेर्च देख लो हजार से 1100 यह बीजदर है इतना बीज लगेगा आपको है और एक से 1.5 किलो बीज लगभख मेर्च का आप ऐसा याद कर लो है ना सिम्ला मेर्च में 7500-800 बीजदर है इसकी है ना तो बच्चो कितना सरल है देखो आपको बीजदर पता चल गई है ना घर पे आप बता सकते हो आप घर में की टमाटार मेर्च आप जनरली सब के घर में अभ 15-22 कुंटल तक लगाओगे है ना और यदि कटा हुआ कंद जैसे कि यह आलू है तो उसको काट करके जब लगाओगे आप तो कटा हुआ कंद 15-20 कुंटल लगेगा आपको ठीक है तो इतनी सारी चीजे बहुत इंपॉर्टेंट चीजे आज हमने बहुत ही ध्यान से पढ़ लिये ना तमाटर के उसके बाद बेगन के भाग पड़े अपने गोल बेगन लंबा बेगन और चोटा बेगन हैंना मिर्च पड़े आलू पड़े हैंना ये सारी चीजे आज पढ़े बच्छो और ऑजे बीचə है बहुत सरल टॉपिक है इसको बार-बार आप यदि वीडि लोगे और इसके question बहुत ज्यादा सरल हैं आप क्या करोगे पार्ठ में से देख करके पूरे question answer कर लोगे बीच क्या है एक बीच के विभिन भाग यह सबसे पहले ही question पढ़े थे अपने हैं ना आपने वहां से लिखे लेना टमाटर की हिलने वाली और ना हिलने वाली बी दोनों प्रकार से आप अनतर कर लेना है यसके बाद बीच की गुर्वत्ता पढ़े था पन्ने उपर गुर्वत्ता लिख लेना। इसके बाद में प्रती हेक्टर सोलेने सी परिवायर की फसलो में बीचदर क्या होती है। तो ये सबसे लाश्ट में बीचदर दिये हुए है तो ये आपका इसको कर लेना है तो कितना आसान है देखो बहुत ही सरल मतलब ये टॉपिक था बहुत ही अच्छे से मैंने समझाया हूँ इसको दो बार जरूर देखेंगे बच्चो इस टॉपिक को ध्यान से है और बच्च में एक मात्र मेरा चेनल ही है जिसमें मैं व्यसाइक सिक्षा के अंतरगत पूरे वीडियो बच्चो आपको मतलब पूरा पाठकर मां मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो बच्चो एक सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर सब्सक्राइब नहीं करें तो क्योंकि आगे आने वा हाल क्यों में यूटूब में डलता है तो बच्चो आप क्या करेंगे हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर लेंगे और लाइक जरूर फे इक और सेर जरूर पर एक तब्सकार पर तब था कि बच्चो अगले वीडियो के शाथ हम मिलेंगे ठीक है तैंक्यू